Audio Jungle.
Hello everyone, this is Saumya, welcome to DOSAR CLASSES। आज स्टार्ट करेंगे हम Biology का Class-8 का चैप्टर Reproduction in Plants। अब इस चैप्टर में हम लोग क्या-क्या देखेंगे, तो Reproduction क्या होता है, इस वर्ड का मीनिंग क्या है, प्लांट में किस-किस टाइप के Reproduction होते हैं, छोटे प्लांट बड़े प्लांट अलग-अलग तरह से रिप्रोड्यूस करते हैं, उनके क्या मेथड होते हैं, तो ये सारी चीज़ें हम लोग चैप्टर पे देखेंगे। ओके, तो what is Reproduction? Reproduction क्या है, इस वर्ड का क्या मतलब है? री का मतलब होता है दोबारा, फिर दोहराना मतलब, प्रोडक्शन मतलब प्रोड्यूस करना, यानी कि उसी तरह के ऑर्गेनिज्म को फिर से प्रोड्यूस कर देना कहलाता है Reproduction. ठीक है, तो ये एक तरह की प्रोसेस है। Reproduction is the process of producing offsprings that are biologically and genetically similar to parent organism. यानी कि Reproduction एक ऐसी प्रोसेस है जिसके थ्रू किसी पेरेंट्स से मिलते-जुलते उसके सिमिलर, अ, ऑफस्प्रिंग्स पैदा होते हैं। ठीक है, या फिर आप कह सकते हो कि जेनेटिकली देखें तो हर पेरेंट के जो बच्चे होते हैं वो सिमिलर होते हैं, अपने पेरेंट जैसे ही होते हैं। ऐसा नहीं हो सकता कि कैट का बच्चा डॉग हो जाए या फिर किसी ह्यूमन बीइंग का बच्चा कोई काउ हो जाए, है ना। तो हर किसी के जो पेरेंट होते हैं उनके बच्चे सिमिलर होते हैं। ये जो प्रोडक्शन की प्रोसेस होती है यही Reproduction कहलाती है। ठीक है, अब देखो प्लांट भी Reproduction करते हैं। प्लांट भी दो पेरेंट मिलकर क्या बनाते हैं, अपने छोटे-छोटे बेबी Plants बनाते हैं जो इन्हीं जैसे होते हैं, अपने पेरेंट जैसे ही होते हैं। ठीक है, तो जिस प्रोसेस के थ्रू बनाते हैं उस प्रोसेस को हम कहते हैं Reproduction. ठीक है, अब सेम काइंड के होते हैं, मतलब जो भी, अ, बच्चे होते हैं हमेशा पेरेंट से ही सिमिलर होते हैं। ठीक है, जेनेटिकली। ओके, चलो ये हो गया Reproduction. अब mode of Reproduction in plant, plant में किस किस तरह का Reproduction पाया जाता है, तो टू टाइप का, मेजरली टू टाइप का Reproduction इसमें देखा गया है। एक तो एसेक्सुअल और दूसरा होता है Sexual reproduction. अब देखो Sexual reproduction का क्या मतलब होता है, जब टू पेरेंट्स इन्वॉल्व हों, यानी कि mother and father, two parents involve होके एक बेबी को जन्म देते हैं तो उसे कहते हैं Sexual reproduction. ठीक है, और Asexual Reproduction सिर्फ एक ही पेरेंट इन्वॉल्व होता है, वही एक नया प्लांट को जन्म दे देता है। इस प्रोसेस को कहते हैं Asexual Reproduction. इसमें मदर या फादर दोनों प्लांट की जरूरत नहीं होती, इसमें सिर्फ एक ही प्लांट, यानी या वो मदर हो या फादर हो, कोई भी प्लांट हो, उसी से एक नए बेबी प्लांट का जन्म हो जाता है। इस प्रोसेस को हम कहते हैं Asexual Reproduction.
ठीक है, अब Asexual Reproduction में सिंगल पेरेंट इन्वॉल्व होता है तो यहाँ पर किसी भी तरह का फ्यूज़न नहीं होता, गैमीट फ्यूज़न नहीं होता। जबकि Sexual Reproduction में गैमीट का फ्यूज़न जरूरी होता है। एक मदर से गैमीट आता है और एक फादर से गैमीट आता है, ये दोनों फ्यूज़ होते हैं, उसके बाद सीड फॉर्म होता है, तब जाके नया बेबी प्लांट बनता है। ओके, तो ये दो मेजर टाइप हैं Reproduction के जो प्लांट में आपको मिलेंगे। अब Asexual Reproduction का क्या टाइप है, मतलब कितने कितने टाइप के Asexual Reproduction हो सकते हैं। ठीक है, अब देखो एक चीज़ हम बता दें, प्लांट में जो सेक्सुअल पार्ट होता है वो कहलाता है Flower. ठीक है, Flower प्लांट का सेक्सुअल पार्ट होता है और Flower को छोड़ के प्लांट के किसी भी पार्ट से कोई भी प्लांट, कोई भी नया बेबी प्लांट बनाया जा सके अगर, तो उस प्रोसेस को हम कहते हैं Asexual Reproduction. ठीक है, जैसे हमने मान लो रूट के थ्रू बना लिया कोई नया प्लांट, तो उसको भी कहेंगे Asexual Reproduction. स्टेम से बना लिया, लीफ से बना लिया, तो इन Flower को छोड़ के इन अदर पार्ट से, किसी भी पार्ट से अगर हम एक नया प्लांट बना सकते हैं तो उसको हम कहते हैं Asexual Reproduction. ठीक है, अब बेसिकली देखिए, नेचुरली अगर देखें तो लोअर जो ऑर्गेनिज्म होते हैं जैसे बैक्टीरिया है, फंजाई है और एल्गी है, ये लोग Asexual Reproduction करते हैं और अपना बेबी बनाते हैं। जैसे कि अब देखो प्रोसेस कौन-कौन सी होती है, एक तो binary fission, budding, fragmentation, spore formation, vegetative reproduction. तो ये डिफरेंट डिफरेंट प्रोसेस हैं जिसके थ्रू ये लोग अलग-अलग कंडीशन में प्रोड्यूस करते हैं। ठीक है, अपना बेबी प्लांट प्रोड्यूस करते हैं। ठीक है, तो एक एक करके इस प्रोसेस को समझेंगे। अब बाइनरी फिजन क्या होता है, तो बाइनरी का मतलब होता है टू, फिजन का मतलब होता है स्प्लिट होना या डिवाइड होना। अब टू पार्ट में किसी सेल का डिवाइड हो जाना क्या कहलाता है, बाइनरी फिजन कहलाता है। अब जैसे ब्लू ग्रीन एल्गी या फिर बैक्टीरिया, ये क्यों लोग क्या होते हैं, सिंगल सेल ऑर्गेनिज्म होते हैं। ठीक है, तो इसकी एक सिंगल सेल है, ये लोग कैसे बाइनरी फिजन करते हैं, तो इसके अंदर का जो साइटोप्लाज्म होता है सेल का वो इंक्रीज होने लगता है। ठीक, देन इसके अंदर जो न्यूक्लिक मटेरियल होता है वो, अ, उसकी एक कॉपी और बनने लगती है। ठीक है, अब ये प्रोसेस धीरे धीरे चल रही होती है, एक कॉपी और बन गई, मतलब यहाँ पर न्यूक्लिक मटेरियल की दो कॉपी प्रेजेंट हो गई और साइटोप्लाज्म एक्स्ट्रा आ गया। अब ये लोग डिवीज़न करना स्टार्ट कर लिए। अब लोग ये लोगों का प्लानिंग हो गई, इसलिए लोग क्या किए, न्यूक्लिक मटेरियल का अपना डिवीज़न करना स्टार्ट किए। तो क्या हुआ, न्यूक्लिक मटेरियल टू पार्ट में डिवाइड हो गया। अब क्या होता है, सेल वॉल भी धीरे धीरे करके डिवाइड होना स्टार्ट करती है, बीच से इस तरह से ब्रेक लगाने लगती है और धीरे से करके ये डिवीज़न हो जाता है एक न्यूक्लिक मटेरियल इधर आ जाता है और एक न्यूक्लिक मटेरियल इधर आ जाता है, ठीक है। अब आगे चल के ये दोनों सेल अलग-अलग हो जाती हैं, आइडेंटिकल हो जाती हैं। इस प्रोसेस को हम कहते हैं बाइनरी फिजन। मीन्स एक सेल से दो सेल का डिवाइड हो जाना ही बाइनरी फिजन कहलाता है, ठीक है। अब बाइनरी मतलब टू सेल बनना और मल्टीपल मतलब कई सारी सेल बनना। कुछ लिविंग ऑर्गेनिज्म ऐसे भी हैं जैसे एल्गी में क्लोरेला है, क्लेमाइडोमोनास है, ठीक है। ये लोग भी क्या करते हैं, फिजन करते हैं, लेकिन ये लोग मल्टीपल फिजन करते हैं। ये लोग की सेल वन सेल, एक सेल आपकी फोर या फाइव एट पार्ट में डिवाइड हो जाती है। इस प्रोसेस को कहते हैं मल्टीपल फिजन, ठीक है। यानी एक सेल से ही फोर फोर सेल बन जाती हैं डिवाइड होके, ठीक है। तो ये हो गया binary fission, multiple fission. Next budding क्या होता है, व्हाट इज बडिंग? तो बडिंग का मतलब होता है कि एक्सटर्नल आउटग्रोथ निकल जाए, मतलब कोई लिविंग बॉडी है, सिंगल सेल लिविंग बॉडी है, उसी में क्या हो जाए, एक तरह की आउटग्रोथ बनने लगे और ये आउटग्रोथ आगे चल के न्यूक्लिक मटेरियल भी यहाँ आ गया और साइटोप्लाज्म भी आ गया, तो ये क्या कर ली, सेपरेट हो ली, ठीक है। इसने अपने को इंडिविजुअल कर लिया और इससे कि इसके वॉल से अलग हो जाती है। अब ये सेल जब बाहर निकलती है, किसी फेवरेबल कंडीशन में जाती है, तो फिर से एक नया प्लांट बना लेती है। इस प्रोसेस को कहते हैं हम बडिंग। ये क्या होती है, इस ये जो निकलती है आउटग्रोथ, इसी को हम बडिंग कहते हैं, ठीक है। तो present cell produce an outgrowth cell bud, ठीक है। प्रेजेंट सेल जो है वो क्या करेगी, एक बड प्रोड्यूस करती है जो उसी सेल का आउटग्रोथ होता है। और ये जब बड होती है, मैच्योर होने लगती है, तो अपने पेरेंट सेल से हटकर अलग हो जाती है, डिटैच हो जाती है और वहाँ से फिर एक नए प्लांट को ग्रो करती है। तो इस प्रोसेस को कहते हैं बडिंग। ओके, अब नेक्स्ट फ्रेगमेंटेशन क्या होता है, तो व्हाट इज़ फ्रेगमेंटेशन? फ्रेगमेंटेशन का मतलब होता है टूटना, ठीक है। टूटने को ही फ्रेगमेंटेशन कहते हैं। जैसे कि एल्गी में स्पायरोगैरा एल्गी है मान लो कोई, ठीक, तो ये क्या ऐसी होती है, फिलामेंटस एल्गी होती है, बड़े बड़े फिलामेंट होते हैं इसके। तो क्या होता है, जब ये बीच बीच से ब्रेक हो जाती है, ठीक है, अक्सर करके होता है, तो इनके जो फिलामेंट होते हैं ब्रेक हो जाते हैं। ब्रेक होने के बाद जब ये अलग होते हैं, टूटे हुए जो टुकड़े होते हैं, ये अलग जाकर फिर से नया प्लांट ग्रो करते हैं, ठीक है। तो इस प्रोसेस को कहते हैं हम फ्रेगमेंटेशन। जैसे कि फंजाई है, एल्गी है, दोनों में इस टाइप का Reproduction देखा गया, ठीक है। अब देखो ये जो बडिंग हम लोगों ने देखा था, बडिंग में आप लोग फंजाई एक अच्छा एग्जाम्पल है, वो लिख सकते हो। बाय बडिंग उसमें भी Reproduction होता है, ठीक।
अब फ्रेगमेंटेशन हो गया, नेक्स्ट है स्पोर फॉर्मेशन। अच्छा, अब स्पोर का फॉर्मेशन कैसे होता है? कुछ, अ, फंजाई ऐसे होते हैं, जैसे आप लोगों ने देखा होगा ब्रेड मोल्ड, राइजोपस। क्या होता है, ब्रेड में कभी-कभी आप लोगों ने फफूंदी लगते हुए देखा होगा ग्रीन कलर की, तो वही होता है ये ब्रेड मोल्ड राइजोपस। उसमें स्पोर फॉर्मेशन करते हैं ये लोग और नया प्लांट को ग्रो करते हैं। किस तरह से करते हैं, तो कुछ ये लोग एक तरह का स्पोरेंजिया फॉर्म करते हैं, ऊपर की तरफ एक सैक लाइक स्ट्रक्चर यानी बैग लाइक स्ट्रक्चर फॉर्म करते हैं स्पोरेंजिया, जो इसको प्रोटेक्ट करता है और अंदर ही इसके कई सारे स्पोर बनने लगते हैं उसी साइटोप्लाज्म से। अब इतने सारे जब स्पोर बन जाते हैं तो धीरे-धीरे जब स्पोर मैच्योर हो जाते हैं तो इस स्पोरेंजिया को बर्स्ट कर देते हैं, मतलब फोड़ देते हैं और फोड़ के बाहर निकल जाते हैं। जब ये लोग बाहर निकलते हैं तो जब इनको फूड मिलता है, फेवरेबल कंडीशन मिलती है, तो फिर से ये नया प्लांट ग्रो कर लेते हैं। ठीक है, तो इस प्रोसेस को कहते हैं स्पोर फॉर्मेशन के थ्रू Asexual Reproduction. ठीक है, तो ये हो गया, ये हो गया, अ, स्पोरेंजियम और इसके अंदर पाए जाने वाले स्पोर। ठीक है, तो आप लोग एग्जाम्पल देख सकते हो, इसमें, अ, फंजाई में भी हो सकता है, फर्न में भी होता है, मॉसेस में भी होता है। फर्न और मॉसेस थोड़े से हायर प्लांट हैं, लेकिन फंजाई जो है वो आपको फफूंदी के फॉर्म में एक इनिशियल प्लांट मिलेगा। ठीक है, तो ये हो गया स्पोर फॉर्मेशन। अब Vegetative Reproduction क्या होता है, तो वेजिटेटिव का मतलब क्या है, एक हमने दो चीज़ें बताई थी अभी आपको। प्लांट में दो पार्ट होते हैं, एक वेजिटेटिव पार्ट होता है और एक होता है sexual part. Sexual plant part यानी जो Flower है हमारा वो सेक्सुअल पार्ट हो गया, और जितना भी प्लांट का कोई भी पार्ट जो Flower के अलावा बचता है उसको हम कहते हैं वेजिटेटिव पार्ट। ठीक, अब Flower को छोड़ के प्लांट की किसी भी वेजिटेटिव पार्ट से अगर कोई नया प्लांट प्रोड्यूस किया जा रहा है तो इस प्रोसेस को कहते हैं हम Vegetative Reproduction. ठीक है, उसमें Flower टच नहीं हो रहा है। ठीक है, अब ये जो प्लांट नया ग्रो करता है, मान लो ये एक नया प्लांट, एक प्लांट है, ठीक है, पेरेंट प्लांट, इससे हमने एक छोटा सा टुकड़ा कट कर लिया और कट करके दूसरे पॉट में लगा दिया। ठीक है, अब यहाँ आप देखोगे तो ये जो टुकड़ा था ये कहाँ से लिया गया था, एक वेजिटेटिव पार्ट से लिया गया था। ठीक है, प्लांट के वेजिटेटिव पार्ट से लिया गया हुआ टुकड़ा है। इसको हमने जब अलग ग्रो कराया तो ये आराम से ग्रो कर गया, एक नया प्लांट बना लिया। तो इसकी नए प्लांट को बनाने की कैपेबिलिटी को ही हम कहते हैं प्रोपोगेशन, प्रोपागेशन। ठीक है, तो ये, अ, क्वेश्चन आपको वेजिटेटिव प्रोपोगेशन के नाम से भी आ सकता है। ठीक है, तो ये हो गया वेजिटेटिव प्रोपोगेशन। अब देखो वेजिटेटिव प्रोपोगेशन जो होता है दो टाइप से हो सकता है, एक तो नेचुरल वेजिटेटिव प्रोपोगेशन और एक होता है आर्टिफिशियल Vegetative Reproduction.
ठीक है, तो नेचुरल जो Vegetative Reproduction होता है वो किस किस टाइप से होता है, तो बाय स्टेम हो सकता है, बाय रूट हो सकता है, बाय लीफ हो सकता है। ठीक है, यानी कि वेजिटेटिव पार्ट जो स्टेम का है उससे भी एक नया प्लांट ग्रो हो सकता है, और वेजिटेटिव पार्ट जो रूट का है उससे भी एक नया प्लांट ग्रो हो सकता है, और वेजिटेटिव पार्ट जो कि लीफ का है उससे भी नया प्लांट ग्रो हो सकता है। ठीक है, कंडीशन ये है कि ये सारी कंडीशन डिफरेंट डिफरेंट टाइप के प्लांट में देखने को मिलती है। ऐसा नहीं है कि हर एक प्लांट की स्टेम, हर एक प्लांट की लीफ, हर एक प्लांट के रूट सब अपने आप नेचुरली ग्रो कर जाएंगे, ऐसा नहीं है। डिफरेंट डिफरेंट प्लांट की जो अपनी क्वालिटी होती है उसके अकॉर्डिंग ये लोग करते हैं। ठीक है, तो चलो सबको एक एक देखते हैं। अब Reproduction बाय स्टेम, ठीक है, तो आप लोगों ने ध्यान दिया होगा घर पे जब आलू रखे होते हैं तो ठंड का सीजन जब जाता है तो उस टाइम पीरियड पे क्या होता है, इनकी छोटी छोटी सी आप लोगों को बीच बीच में आइस के फॉर्म में दिखता है। ठीक है, तो ये क्या होता है कि ट्यूबुलर फॉर्म में दिखता है, इसको हम कहते हैं पोटैटो की आई। ठीक है, ये आई शेप होता है या बड कह सकते हैं इसको। ठीक, तो यहाँ से आप लोग और ध्यान से समझो तो वहाँ से आपको एक आउटग्रोथ निकलती हुई दिखाई देगी और यहाँ पर एक लीफ का फॉर्मेशन होने लगता है। ठीक है, यानी आपको लगेगा कि ये आलू से ही नया प्लांट निकल रहा है। ठीक है, और किस पार्ट से निकलता है, तो इसी आई वाले पार्ट से यानी बड पार्ट से ही निकलता है, इसे हम बड कहते हैं। ठीक है, अब इसीलिए इसको ट्यूबरस स्टेम कहा गया है क्योंकि इसमें बड लाइक स्ट्रक्चर होता है। इस बड को, इस बड की वजह से इसको स्टेम का स्ट्रक्चर दिया गया है, क्योंकि स्टेम में, स्टेम में क्या होता है, जब स्टेम का स्ट्रक्चर आप लोग देखोगे तो एक नोड होता है और एक इंटरनोड होता है। ये इंटरनोड होता है और ये नोड होता है। नोड से ही कोई भी नई लीफ निकलती है, नई ब्रांच निकलती है, नया कुछ भी निकलना होता है तो वहीं से ग्रो करता है। ठीक है, अब पोटैटो में इस तरह के ट्यूबुलर फॉर्म में आई लाइक स्ट्रक्चर देखे गए जिनको नोड की तरह माना गया। ठीक है, इसी नोड से ही नया कुछ भी निकलता है तो यहाँ पर फॉर्म होता है, इसीलिए इसको कहा गया है स्टेम है। ये जो पोटैटो है मॉडिफाई स्टेम है, जो कि हम कह सकते हैं ट्यूबरस स्टेम है। ठीक है, इसमें फूड का स्टोरेज होता है और यहाँ से एक नया प्लांट ग्रो कर सकता है। ऐसे आप लोग अदरक को देखो, अदरक जो होता है अगर आप मिट्टी में दबा दो तो उसमें भी इस तरह से ग्रोइंग पॉइंट से, कहीं कहीं के ग्रोइंग पॉइंट से आपको नया प्लांट निकलता हुआ दिखाई दे जाएगा। ठीक है, अनियन है, अनियन भी आपको हम बता दें ये जो है पूरा प्लांट होता है अनियन। कैसे, ये रूट होती है, ये स्टेम होता है और यहाँ पर लीफ लगी होती है और साइड साइड में जिस पार्ट को आप लोग खाते हो कली जैसा होता है वो फ्लैशी लीफ होता है। ठीक है, जहाँ पर फूड स्टोर हो जाता है। तो ये भी स्टेम ऐसा है जो ग्रो कर सकता है। यहाँ पे आप लोग प्याज को देखते होगे धीरे से कभी-कभी यहाँ से आपको ग्रोथ, नया प्लांट की ग्रोथ होती हुई दिखाई देगी।
ठीक है, तो ये हो गया Reproduction बाय स्टेम। आपको डिफरेंट डिफरेंट टाइप के प्लांट में देखने को मिलेगा। अनियन है, पोटैटो है, जिंजर है, इसके अलावा, अ, जो टर्मरिक है उसमें भी आपको देखने को मिल जाएगा। ठीक है, तो ये हो गया बाय स्टेम Reproduction. अब Reproduction बाय रूट, रूट में अगर देखें तो स्वीट पोटैटो जो शकरकंद आता है उसकी रूट से कभी-कभी आप लोगों को प्लांट निकलता हुआ दिखाई दे जाएगा। ठीक है, अगर फेवरेबल कंडीशन है तो। तो इस तरह की जो रूट होती है फूड को स्टोर करती है, खाने में यूज़ होती है, इसको हम ट्यूबरस रूट कहते हैं। और ये क्या करती है, एक तरह से Reproduction कर सकती है, यानी Vegetative Reproduction में ये पार्टिसिपेट कर सकती है, अपने से एक नया प्लांट बना सकती है। ठीक है, अब Reproduction ऑफ लीफ, अब लीफ के लिए आप लोग एक एग्जाम्पल याद रखना, ब्रायोफाइलम। ठीक है, हमेशा आपको काम आएगा। ब्रायोफाइलम, ये प्लांट है ब्रायोफाइलम का, इसके लीफ आप गौर से देखो तो क्या कह रही है, इसके लीफ में इस तरह की छोटी-छोटी लीव्स निकलती हुई मार्जिन पर दिखाई दे रही है। हर एक लीफ में मार्जिन पे छोटी-छोटी लीफ निकलती हुई दिखाई दे रही है। मैग्नीफाई करके देखोगे तो इस तरह से दिखेगी ये लीफ। ठीक है, ये लीफ ग्रो करती है यहीं पे इनके मार्जिन पे, और जब प्लांट से डिटैच होती है, वहाँ से हटती है, अगर सॉइल में गिर जाती है तो एक नया प्लांट ग्रो कर लेती है। ठीक है, तो ये हो गया Reproduction बाय लीफ। ठीक है, तो ये हो गया। अब advantage of vegetative reproduction, vegetative reproduction के क्या एडवांटेज हैं, क्या सिग्निफिकेंट है? तो Vegetative Reproduction जो है बहुत कम टाइम में ग्रो कर जाता है। ठीक है, बहुत कम टाइम में आप लोगों को एक नया प्लांट मिल जाएगा और उसमें फ्रूट भी लग जाएंगे, Flower भी लग जाएंगे एज़ कंपेयर टू सीड वाले प्लांट से। ठीक है, अगर आप सीड वाले प्लांट को उगा कर देखोगे या फिर उसका वेट करोगे तो वो ज़्यादा टाइम ले लेगा, जबकि वेजिटेटिव प्लांट होगा वो जल्दी ग्रो कर जाएगा। ठीक है, एक तो ये एडवांटेज हो गया। दूसरा, इनका जो भी प्लांट, बेबी प्लांट बनता है किसी भी पेरेंट का, वो बिल्कुल एग्जैक्टली कॉपी होता है अपने पेरेंट प्लांट की। ठीक है, तो आपको कभी भी आइडेंटिकल मतलब कि सारे कॉपी, अ, प्लांट चाहिए होते हैं तो आप Vegetative Reproduction कर सकते हो। ठीक है, आप लोग देखे होंगे अब आजकल के टाइम पे आलू का साइज़ मैक्सिमम सेम टाइप का आ रहा है। बहुत पहले के टाइम पे अब अगर मम्मी पापा से पूछना तो वो कभी छोटा बिल्कुल आता था, कभी बहुत बड़ा आ जाता था, कभी इधर उधर का। लेकिन अब जो Vegetative Reproduction से बनाए हुए, अ, पोटैटो है तो वो क्या है, वो सेम टाइप के होते हैं, मतलब सेम साइज़ के मोस्ट ऑफ मिलते हैं आपको, बिल्कुल गोल से। ठीक है, तो ये सब Vegetative Reproduction के एडवांटेज ही हैं। ठीक, अब कुछ डिसएडवांटेज भी होते हैं Vegetative Reproduction के। क्या होते हैं? देखो अभी हम लोगों ने एडवांटेज में बात की, जो बेबी प्लांट होता है वो हमेशा पेरेंट के ही सिमिलर होता है, ठीक है। तो ये अगर देखें हम कुछ मामले में तो ये एडवांटेज है, ये बेनिफिशियल है, बट अगर हम इवोल्यूशनरी पॉइंट ऑफ व्यू से देखें तो ये एवोल्यूशनरी पॉइंट ऑफ व्यू से देखें तो ये क्या है, ये एक डिसएडवांटेज है। क्यों? इवोल्यूशन का मतलब होता है लिविंग बींग्स में धीरे धीरे कैरेक्टर इन्वॉल्व होना, चेंज होना, धीरे धीरे चेंज होके एक नई वैरायटी बन जाना, तब इवोल्यूशन कहलाता है। लेकिन यहाँ पर तो वैरायटी में कोई भी कैरेक्टर नहीं आ रहा, कोई भी नया कैरेक्टर नहीं आ रहा, सीधे सब पेरेंट से ही सिमिलर कैरेक्टर आपको दे रहा है, तो नई वैरायटी बनने का कोई चांस ही नहीं है यहाँ पर, ठीक है। तो इवोल्यूशनरी पॉइंट ऑफ व्यू से ये क्या है, गलत है। अब जो बेबी प्लांट होता है वो ससेप्टेबल होता है डिजीज़ के लिए, यानी कि अगर जो उसका पेरेंट प्लांट है उसका बेबी प्लांट भी बिल्कुल वैसा ही है, पेरेंट को कोई डिजीज़ क्रॉस कर जाती है तो उसके बेबी को भी डिजीज़ क्रॉस करेगी, ठीक है, क्योंकि उसका कोई कैरेक्टर चेंज नहीं हुआ है, सिमिलर टू पेरेंट है, ठीक है। तो ये लोग डिजीज़ के प्रति रेजिस्टेंट कम होते हैं, ठीक है, और एक नई वैरायटी भी नहीं देते हैं, ठीक है। तो ये कुछ एडवांटेज डिसएडवांटेज भी हैं, ठीक है। अब आर्टिफिशियल Vegetative Reproduction क्या होता है? अभी तक हम लोगों ने देखा नेचुरली होने वाला Vegetative Reproduction. अब आर्टिफिशियली का मतलब कि हम लोग इन्वॉल्व हैं, कहीं ना कहीं ह्यूमन बीइंग इन्वॉल्व है। कैसे कि अगर जैसे अभी हम लोग क्या क्या देख रहे थे, प्लांट की रूट से कोई प्लांट उग गया, कोई स्टेम से उग गया, कोई लीफ से उग गया कोई प्लांट, या फिर उसमें कोई बड का फॉर्मेशन हो रहा है, बडिंग हो रही है, या फिर क्या हो रहा है उसमें बाइनरी फिजन हो रहा है, मल्टीपल फिजन हो रहा है, या फिर स्पोर फॉर्मेशन हो रहा है, स्पोरेंजियम से बन रहा है, तो इस तरह का फॉर्मेशन हो रहा था, वो क्या है, नेचुरल प्रोसेस है। बट आर्टिफिशियल का मतलब है कि हम प्लांट की किसी पार्ट को कट कर लें और कट करने के बाद उसको आर्टिफिशियली उसको ग्रो करा दें, इसको कहते हैं आर्टिफिशियल Vegetative Reproduction, ठीक है। यानी कि हम प्लांट के किसी वेजिटेटिव पार्ट को उठाएं, उसको कट करें और उससे एक नया प्लांट बना दें, ठीक है, हम इन्वॉल्व हों, ह्यूमंस इन्वॉल्व हों, तो उसे कहते हैं आर्टिफिशियल। तो ये जो होता है artificial vegetative propagation include reproduction by, ठीक है, तो डिफरेंट डिफरेंट तरीके से हो सकता है, बाई कटिंग हो सकता है, बाई लेयरिंग हो सकता है, बाई ग्राफ्टिंग हो सकता है और माइक्रो प्रोपोगेशन के थ्रू भी हो सकता है, ठीक है। कैसे, चलो देखते हैं एक एक करके। भाई कटिंग में तो हम समझ गए, उसको कट किया और लगा दिया, ठीक है। दूसरा है लेयरिंग, इसको हम हमें देखना है। तो लेयरिंग का मतलब होता है आपने क्या किया, देखा कोई प्लांट बढ़िया से ग्रो कर रहा है, ठीक है, उसी का एक बेबी प्लांट चाहिए, तो इसकी एक ब्रांच को आपने पकड़ी और पकड़ के साइड के सॉइल में दबा दी, ठीक है, अब आपने यहाँ पर इसको बांध के दबा दी है और ऊपर से अच्छे से इसको फिक्स कर दिया सॉइल से, तो कुछ टाइम पीरियड बाद देखोगे तो यहाँ पर इस ब्रांच में आपको रूट निकलती हुई दिखाई देंगी, रूट निकल जाएंगी और इस प्लांट से ये जो, ये जो इसका पेरेंट प्लांट है इससे सेपरेट हो जाएगा और एक नया प्लांट ग्रो कर जाएगा यहाँ। ठीक है, तो ये क्या हो गया, आर्टिफिशियली, यानी हम इन्वॉल्व हैं, हम ही तो पकड़ के उसको दबाएंगे। ठीक, तो ये क्या है, इस प्रोसेस को हम लेयरिंग कहते हैं। इस तरह की प्रोसेस आपको जैस्मिन, लेमन और गुआवा, स्ट्रॉबेरी, इस तरह के प्लांट में आपको देखने को मिल जाएगी। ओके, तो ये होता है लेयरिंग। अब ग्राफ्टिंग किससे कहते हैं, तो ग्राफ्टिंग का मतलब होता है कि आप किसी प्लांट के एक पार्ट को कट कर लो। ठीक है, इतना पार्ट कट कर लिया आपने, अब दूसरे प्लांट को भी इतना ही पार्ट कट कर लो, तो इस प्लांट का जो ऊपर वाला पार्ट है उसको आप दूसरे प्लांट के रूट वाले पार्ट से अटैच कर लो। अटैच करने के बाद क्या कर लिया, उसको अच्छे से फिक्स कर लिया और उसको यहाँ पर अच्छे से रैप कर दिया, बांध दिया। ठीक है, जिससे उसका अंदर का पार्ट ओपन ना रहे। तो इस तरह से जो ग्रो हुआ प्लांट होता है उसे कहते हैं ग्राफ्टिंग। ठीक है, यानी यहाँ पर रूट वाला जो पोर्शन है दूसरे प्लांट का है और जो ऊपर शूट वाला पोर्शन है किसी अदर प्लांट का है। तो अदर प्लांट वाला जो पोर्शन है उसको हम कहते हैं सियोन और जो रूट वाला पोर्शन है उसको कहते हैं ग्राफ्ट, ग्राफ्ट यूनियन। ठीक है, तो ये दो पार्ट मिलकर एक नया प्लांट बनाते हैं, यानी यहाँ पर डिफरेंट डिफरेंट कैरेक्टर इन्वॉल्व हो जाते हैं। इस प्रोसेस को हम कहते हैं ग्राफ्टिंग। ठीक है, तो इससे इस तरह के जो ग्राफ्टिंग का प्रोसेस है, या एप्पल में आप लोग ज़्यादा कर पाओगे या फिर ऑरेंज में कर पाओगे। ठीक है, इसका कैरेक्टर क्या है, आपको क्या मिलेगा, एक नए नए कैरेक्टर, डिज़ायर्ड कैरेक्टर मिलेंगे। ठीक है, ऑब्टेन होंगे। और डिज़ायर्ड कैरेक्टर मतलब कि जो कैरेक्टर आप प्लांट में चाहते हो वो आपको मिल सकता है इससे। ठीक है, आप दो प्लांट नए नए उगाना चाहते हो, डिफरेंट डिफरेंट, किसी की रूट उगाना चाहते हो, किसी का शूट उगाना चाहते हो, तो ये ग्राफ्टिंग प्रोसेस से आप उगा सकते हो। उससे आपके जो डिफरेंट डिफरेंट कैरेक्टर है वो मिक्स मैच होंगे। ठीक, new plant in completely different from parent plant, जो न्यू प्लांट इसका बनेगा वो कम्प्लीटली डिफरेंट होगा पेरेंट प्लांट से। ठीक है, क्योंकि नए कैरेक्टर आए हैं इसमें, तो ये प्रोसेस कहलाती है ग्राफ्टिंग। ओके, चलो अब माइक्रो प्रोपोगेशन क्या होता है। प्रोपोगेशन मतलब कि capability to grow new plant. ठीक, प्रोपोगेशन वर्ड का मीनिंग होता है capability to grow new plant. ठीक है, अब माइक्रो मतलब छोटे से पार्ट से एक नए प्लांट का ग्रो हो जाना ही माइक्रो प्रोपोगेशन कहलाता है। तो in this artificial pro, it is it होगा यहाँ पे, In this artificial process propagation process plant are produce in vitro by asexual reproduction. In vitro का मतलब होता है आप उसको लैब में कुछ केमिकल्स में देकर उसको उगाओ तो उसको कहते हैं इन विट्रो कंडीशन, ठीक है। अब यहाँ पर एसेक्सुअल प्रोडक्शन करोगे आप, कैसे करोगे? किसी प्ला-, कोई प्लांट है, ठीक है, जिसका आप, अ, माइक्रो प्रोपोगेशन करना चाहते हो, तो उससे आपने क्या लिया, छोटा सा उसका बड का टुकड़ा ले लिया और लेने के बाद आपने अपने, अ, लैब में जाकर उसको किसी केमिकल में ग्रो करा दिया, ठीक है, इसको कहते हैं इन विट्रो कंडीशन। अब वो जो छोटा सा टुकड़ा है सेल का, अ, टिश्यू का, वो क्या करेगा, धीरे धीरे करके उसको केमिकल मिल रहा है, न्यूट्रिशन मिल रहा है, तो क्या करेगा, धीरे धीरे ग्रो करना स्टार्ट करेगा, अपनी सेल को प्रोड्यूस करेगा, बढ़ाएगा। अब से-, जब सेल को वो बढ़ाएगा तो एक बड़ा टुकड़ा बन जाएगा, इस बड़े टुकड़े को हम कैलस कहते हैं, ठीक है। अब धीरे से क्या होगा, इसमें रूट बन जाएगा और ऊपर का शूट बनने लगेगा, रूट एंड शूट का फॉर्मेशन स्टार्ट हो जाएगा। अब क्या हो गया, ये नया प्लांट ग्रो करने के लिए बिल्कुल कैपेबल हो गया है। अब ये इस प्लांट को थोड़ा सा बड़ा होगा तो इसको आप जाकर फील्ड में उगा सकते हो। ये जो लैब में की हुई प्रोसेस होती है ये माइक्रो प्रोपोगेशन कहलाती है, ठीक है। अभी तक पोटैटो का प्लांट और एप्पल का प्लांट सक्सेसफुल हुआ है माइक्रो प्रोपोगेशन के लिए, ओके। तो ये लैब की प्रोसेस है। बेनिफिट क्या होते हैं माइक्रो प्रोपोगेशन के, तो ये, अ, डिजीज़ फ्री होता है क्योंकि आप लैब में उसको अपने पूरे, अ, कंट्रोल कंडीशन में उगा रहे हो, ठीक है। और हर एक सीज़न में आप उगा सकते हो, यानी कि आपको ये भाई सीज़न में क्यों प्लांट उगते हैं, क्योंकि उनका जो क्लाइमेट कंडीशन है वो जब नेचर में चेंज होता है तभी उनको, अ, प्लांट ग्रो करते हैं, ठीक है। वो एक पर्टिकुलर क्लाइमेट कंडीशन में ही ग्रो करते हैं। अब आप उसको लैब में आके उगा रहे हो तो क्या करोगे, उस प्लांट के अकॉर्डिंग टेम्परेचर सेट करोगे, ठीक है, उसी प्लांट के अकॉर्डिंग वहाँ की ह्यूमिडिटी सेट करोगे, उसके बाद जाके उसको उगाओगे, है ना। तो क्या होगा, ये हर एक सीज़न में आपके उग सकते हैं प्लांट, ठीक है। अब इस प्लांट को उगाने के लिए आपको लार्ज स्पेस नहीं चाहिए कि बहुत बड़ा फील्ड एरिया चाहिए वहाँ पर आप उगाओ जाके। एक छोटी सी लैब में आप एक जगह पर छोटे से पॉट में उसको उगा सकते हो न्यूट्रिएंट देके, ठीक है। और रैपिड Reproduction कर सकते हो, यानी कि आप प्लांट के छोटे से लीफ से आप पच्चीसों प्लांट बना सकते हो। ये इसका मतलब बहुत सारे Reproduction आप प्रोड्यूस कर सकते हो, बहुत सारे प्लांट को प्रोड्यूस कर सकते हो, ठीक है। और आइडेंटिकल इंडिविजुअल्स होंगे, यानी कि जितने भी प्लांट बनेंगे सब आइडेंटिकल बनेंगे, यानी कि एक प्लांट यानी कि जो उसका पेरेंट प्लांट है सेम उसके जैसे ही सारे प्लांट बनेंगे, ठीक है। तो ये सारे बेनिफिट हो गए। एक टिश्यू कल्चर कह सकते हैं हम इसको, टिश्यू कल्चर भी प्रोसेस कहते हैं, यानी कि आप प्लांट के किसी छोटे से टिश्यू को निकाल कर उसको कल्चर कर रहे हो, इन विट्रो कंडीशन में उगा रहे हो, एक टेक्निक्स के थ्रू उगा रहे हो, तो इस पूरी प्रोसेस को हम कहते हैं टिश्यू कल्चर टेक्निक्स। ओके, तो ये बेनिफिट हो गया। टिश्यू कल्चर टेक्निक जो है वो माइक्रो प्रोपोगेशन ही है, माइक्रो प्रोपोगेशन को ही हम टिश्यू कल्चर टेक्निक से ही उगाते हैं, ठीक है। अब लिमिटेशन क्या है, कुछ टिश्यू कल्चर की लिमिटेशन है। क्या लिमिटेशन है, तो देखो भाई, आप लोग उसको लैब में लेके आ रहे हो, न्यूट्रिएंट दे रहे हो, उसके अकॉर्डिंग टेम्परेचर सेट कर रहे हो, उसके अकॉर्डिंग ह्यूमिडिटी सेट कर रहे हो, तो आपको एक पढ़े लिखे साइंटिस्ट की ज़रूरत होगी, साइंटिफिक एक्सपेरिमेंट की ज़रूरत होगी, ठीक है। आप ऐसे ही कहीं से भी ला के उठा के उसको नहीं ग्रो करा सकते हो, क्योंकि आपको पता नहीं है कि उस प्लांट के लिए क्या रिक्वायर्ड होता है, क्या न्यूट्रिएंट उसको स्टार्टिंग में चाहिए, कैसा उसको क्लाइमेट चाहिए, क्या सारी चीज़ें डिफरेंट डिफरेंट टाइम पीरियड पे उसका न्यूट्रिशन चेंज करना होता है, ये सब कुछ आपको कुछ नहीं पता है। तो आपको एक साइंटिफिक एक्सपीरियंस रखना होगा, तब जाके आप ये काम कर सकते हो, ठीक है। Can not applying to all cell all cases, मतलब कि हर एक केसेस में ये पॉसिबल नहीं है, ठीक है, कि किसी भी केस में पॉसिबल हो, ठीक है। आप उसको अगर प्लांट हेल्दी है, अच्छा है, उसी कंडीशन में आप उसको ग्रो करा सकते हो, ठीक है। Not easily applicable remove agriculture area, आप ईजिली उसको एग्रीकल्चर एरिया में रिमूव नहीं कर सकते हो, ठीक है। तो ये हो गया इसके लिमिटेशन टिश्यू कल्चर के। अब sexual reproduction in plant, plant में Sexual Reproduction कैसे होता है। अभी तक हम लोग पढ़ रहे थे Asexual Reproduction, अब हम देखेंगे Sexual Reproduction यानी Flower से, Flower के बारे में हम लोग जानेंगे, Flower में Reproduction कैसे होता है ये जानेंगे, पॉलिनेशन कैसे होता है ये देखेंगे आगे। चलो अब स्टार्ट करते हैं Sexual Reproduction in plant, ठीक है। तो प्लांट का जो सेक्सुअल पार्ट होता है वो क्या होता है, flower. Flower is the reproductive part of plant, ठीक है। अब देखो, जैसे किसी छोटे से बच्चे को जब वो पैदा होता है तो उसको घर पे रखा जाता है, प्रोटेक्ट करते हैं हम लोग, मदर फादर उसके दादी बाबा जो भी होते हैं उसको प्रोटेक्ट करके रखते हैं, उसको बचाते हैं, जगह जगह पर उस, उसकी हेल्प करते हैं। तो उसी तरह प्लांट में भी जब छोटा सा Flower होता है, कली के फॉर्म में निकलता है, तो क्या होता है, वो इस तरह की ग्रीन कलर की लेयर के अंदर बंद होता है, ठीक है। यहाँ पर थोड़ा ओपन हो गया है, ये भी बंद है, बहुत छोटा है वो बंद है, ठीक है। अब धीरे धीरे जब वो मैच्योर होता है तब वो धीरे धीरे क्या होता है, बाहर निकलना सीखता है, ठीक। तो क्या हुआ, उसके पेरेंट उसको जो प्रोटेक्ट कर रहे हैं वो थोड़ा सा उसको खुली छूट देते हैं। जैसे घर पे, घर से रिलेट करो अपने Flower को, ठीक है। तो फिर क्या होता है, धीरे धीरे और भी जब मैच्योर हो जाता है तो ये पूरा बाहर निकल के आ जाता है। उनके जो पेरेंट्स हैं उनके साथ जो उसको जो प्रोटेक्ट कर रहे थे वो बिल्कुल नीचे रह जाते हैं, ठीक है। अब वो खुला छोड़ दिया कि बेटा जाओ तुम अपना काम करो जाके आराम से, हैं। अब जब ये बिल्कुल मैच्योर हो गया है ये पार्ट, ठीक है, तब ये Reproduction लायक होता है, ठीक है। तो Flower में भी यही होता है सेम। सबसे आउटर लेयर जो इसको प्रोटेक्ट कर रही होती है ग्रीन कलर की होती है, वो भी फोटोसिंथेसिस करती है। इस लेयर को हम क्या कहते हैं, कैलिक्स कहते हैं, कैलिक्स, ठीक है। और ये जो स्टाक है, स्टाक क्या है, एक डंडी जो जिससे शूट से अटैच होती है, ठीक है। अब ये जो आपको कलरफुल अंदर का Flower दिख रहा है, ये क्या होता है, कोरोला होता है। और इसके अंदर ये जो आपको ये वाला पोर्शन दिख रहा है जिसमें आपको छोटे-छोटे से इस तरह से हेयर लाइक स्ट्रक्चर दिखेंगे और ऊपर एक बर्ड जैसा स्टार्ट, अ, आपको स्ट्रक्चर दिखेगा, तो उस पार्ट को हम कहते हैं एंड्रोसियम। और इसके अंदर का पार्ट बिल्कुल प्रोटेक्ट करता हुआ बिल्कुल अंदर की तरफ होता है, जिसको हम कहते हैं गाइनोसियम, ठीक है। तो ये calyx, corolla, androecium, gynoecium, four world होते हैं। चार आपको इसमें चक्र मिलते हैं, एक सर्कल्स मिलते हैं। सबसे आउटर लेयर आपको ग्रीन कलर की दिख रही है, ये पूरा कैलिक्स का पूरा चक्र होता है। इसके अंदर आपको कलरफुल दिख रही है, वो पूरा कोरोला का चक्र होता है। उसके अंदर आपको एंड्रोसियम मिलेगा ये, और उसके भी अंदर मिलेगा आपको गाइनोसियम। तो गाइनोसियम सबसे अंदर इनर साइड पे होता है, ठीक है। अब हम लोग एक एक करके इन सब चीज़ों को देखेंगे, ठीक। स्टाक क्या होता है? स्टाक को हम पेडिसिल भी कहते हैं। ये क्या है, flower attach to the shoot by stalk, यानी कोई भी Flower होता है वो एक शूट से अटैच होता है, वो स्टाक के जरिए अटैच होता है। मतलब एक डंडी होती है Flower की, वो शूट से अटैच होती है, इसको हम स्टाक कहते हैं या पेडिसिल कहते हैं। दूसरा कैलिक्स, अभी हमने बताया था कि ये जो ग्रीन कलर का पूरा पूरा वर्ल्ड दिखाई दे रहा है, कली चारों तरफ से ग्रीन कलर की ढके हुए है Flower को, उसको हम कहते हैं कैलिक्स। और छोटे-छोटे सेपल से मिलकर ये पूरा वर्ल्ड बनता है कैलिक्स का, यानी कि एक लीफ को अगर हम बोले तो ये सेपल होता है, और पूरे चक्र को अगर हम बोले, पूरे वर्ल्ड को बोले तो उसको हम कैलिक्स कहते हैं, ठीक है। या हम कह सकते हैं group of sepal is called calyx, ठीक है। ये ग्रीन कलर का होता है। अब कोरोला, कोरोला जो अंदर का जो कलरफुल होता है, कभी रेड कलर होता है, कभी पिंक कलर होता है, कभी येलो होता है, कभी पर्पल होता है, तो डिफरेंट डिफरेंट कलर के आपको पेटल मिलते हैं, ठीक है। तो ये सिंगल पीस कहलाती है पेटल और ग्रुप ऑफ पेटल कहलाता है कोरोला, ठीक है, तो क्या हो गया, सबसे पहले स्टाक हो गया जिससे Flower पूरा अटैच्ड है शूट से। दूसरा कैलिक्स हो गया जो उसको प्रोटेक्ट करता है बड कंडीशन में। तीसरा कोरोला, जो कोरोला होता है ये कलरफुल पार्ट होता है और सबसे ब्यूटीफुल पार्ट होता है प्लांट का, ठीक है, पूरे प्लांट का, क्योंकि ये क्या करता है, ये अट्रैक्ट करता है लोगों को अपनी तरफ पहुँचने के लिए, अट्रैक्ट करता है कोरोला। अब आगे क्या है, थर्ड है एंड्रॉयड, एंड्रोसियम और फोर्थ है गाइनोसियम। तो एंड्रोसियम क्या होता है, एंड्रोसियम का मतलब होता है Flower का मेल पार्ट और गाइनोसियम का मतलब होता है प्लांट का फीमेल पार्ट। ठीक है, तो एंड्रोसियम जो मेल पार्ट है वो बना होता है Staman से और गाइनोसियम जो प्लांट का फीमेल पार्ट है वो बना होता है कार्पल, यानी फिर या फिर इसको हम बोलते हैं, अ, इसको हम एक चीज़ और भी बोलते हैं, ए, चलो अभी याद आएगा तो बताते हैं, कार्पल बोलते हैं इसको। ठीक है, अब ये किन किन पार्ट से मिलकर बना होता है, तो ओवरी, स्टाइल और स्टिग्मा, इन सब पार्ट से मिलकर बना होता है। तो देखो यहाँ पर एंड्रोसियम कहाँ है, एंड्रोसियम देखो Flower का ये वाला पार्ट पूरा, ये जो पूरा आपको दिख रहा है इस तरह का पोर्शन यहाँ पर, ये पूरा एंड्रोसियम का होता है। ठीक है, तो ये क्या है, सिंगल Staman होता है, तो ग्रुप ऑफ Staman को हम एंड्रोसियम कहते हैं। यानी ये कई सारे होते हैं ना, एक Flower में कई सारे Staman होते हैं, तो ग्रुप ऑफ Staman को हम एंड्रोसियम कहते हैं, जो कि एक मेल पार्ट है। अब एंड्रोसियम का जो स्ट्रक्चर होता है, ऊपर की तरफ एक एंथर लोब लाइक स्ट्रक्चर इस तरह का होता है जिसके अंदर पोलन ग्रेन होते हैं, और एक फिलामेंटस स्ट्रक्चर होता है जिसको फिलामेंट कहते हैं। इस पूरे स्ट्रक्चर को हम Staman कहते हैं। ओके, तो ये हो गया मेल पार्ट। अब फीमेल पार्ट कैसा होता है, तो फीमेल पार्ट जब आप प्लांट Flower को ऐसे लॉन्गिट्यूडनल कट करोगे, तो ये जब कट करोगे तो अंदर की तरफ, ये एकदम अंदर की तरफ आपको एक ओवरी जैसा स्ट्रक्चर दिखेगा, सुराही जैसा स्ट्रक्चर दिखता है। ठीक है, तो अंदर की तरफ एक फूला हुआ पार्ट होता है जिसको हम ओवरी कहते हैं, और ऊपर की तरफ निकला होता है एक ट्यूब शेप स्ट्रक्चर होता है, यहाँ पर स्टिग्मा होता है। ठीक है, और ट्यूब शेप स्ट्रक्चर जो है इसको स्टाइल कहते हैं। ठीक है, अब यहाँ पर देखो, अगर हम इस पूरे पार्ट को निकाल के बाहर देखें Flower के, तो इस तरह का ये नीचे फूला हुआ पार्ट हो गया और ऊपर एक लंबी सी स्टाइल हो गई और फिर एक हो गया स्टिग्मा। ओके, तो ये इस तरह का होता है गाइनोशियम का पार्ट।
स्टाइल का स्ट्रक्चर यहाँ पर होता है। आप लोग स्टाइल ध्यान से देखो तो ये हो गया ओवरी और ये हो गया स्टाइल लंबी सी, और ऊपर की तरफ स्टिग्मा, एक कटोरी जैसा स्ट्रक्चर होता है जो ये वाले पॉलन ग्रेन को एंटर करता है, मतलब रखने में हेल्प करता है। यहाँ पर देखो स्टाइल को, ठीक है। तो ये दोनों पार्ट हो गया फीमेल के और मेल, मेल के, ठीक है। अभी जो फीमेल का स्टिग्मा, स्टाइल, ओवरी, ओव्यूल, ये सारा स्ट्रक्चर मिला के हम इसको बोलते हैं कार्पल, ठीक है, कार्पल। ओके, अच्छा पिस्टल भी बोलते हैं, याद आ गया, पिस्टल भी बोलते हैं इसको, कार्पल भी बोलते हैं और पिस्टल भी बोलते हैं। चलो अब नेक्स्ट, अब देखो एक डिसेक्शन कर दिया है हमने Flower को। आप लोग लो, आप लोग खुद घर पे कर सकते हो, ठीक है। इसका पेटल वाला पार्ट जितना है, लीफ जो कलरफुल पार्ट है उसको सबको निकाल लो, ठीक है। निकाल के देखो ये पूरा स्ट्रक्चर कैसा होता है, ये पेटल कहलाता है, ठीक। इसके एंथर जो है यानी कि Staman पार्ट को एक एक करके उसके अलग करो, ये Flower के Staman पार्ट को अलग करो, इनको सब साइड में निकाल के रखो, ठीक। और उसके फिर जो बीच वाला पोर्शन है स्टाइल का यानी कि पिस्टल का, तो उसको भी निकाल के आप अलग कर सकते हो, ठीक है। नीचे ओवरी देख रहे हो, ऊपर स्टाइल देख रहे हो, फिर यहाँ पर स्टिग्मा, ठीक है। इसके अलावा जो सेपल वाला पार्ट है जो बाहर की तरफ है उसको भी आप अलग कर सकते हो। स्टिग्मा जो होता है, क्या होता है कि जो सेपल वाला पार्ट है, पहले तो जब बड कंडीशन होती है Flower की तो वो तो बढ़िया से फोटोसिंथेसिस कर रहा होता है, एकदम फ्रेश होता है, ठीक, मोटा सा होता है। लेकिन जब धीरे धीरे Flower खिल के बाहर आ जाता है, मैच्योर हो जाता है, पूरा Flower के पूरे पार्ट मैच्योर हो जाते हैं, तब सेपल थोड़ा थोड़ा सूख जाता है, हो सकता है Flower का सेपल झड़ जाए, वहाँ से हट जाए, डिटैच हो जाए प्लांट से, ठीक है। तो ये सेपल हो गया। अब ओव्यूल कैसा होता है, तो ओव्यूल को हम लोग देखें, अभी हमने बताया था कि आप पूरे Flower को इस तरह से लॉन्गिट्यूडनल कट करो, तो कट करने के बाद नीचे जो फूला हुआ पार्ट है वो ओवरी कहलाता है। ओवरी के अंदर भी आप लोग देखो यहाँ पर छोटे-छोटे से स्ट्रक्चर दिख रहे हैं, इसे हम कहते हैं ओव्यूल। ये ओवरी के अंदर होते हैं, इसी के अंदर सीड होता है, ठीक है, सीड होता है यानी एग होता है, यानी नहीं कहेंगे, इसमें एग ही होता है, Fertilization के बाद सीड बनता है, ठीक है। हम कह सकते हैं ओवरी के अंदर ओव्यूल होता है और ओव्यूल के अंदर एग होता है, जिसमें क्या होता है, जब कोई मेल पॉलन ग्रेन यहाँ से आता है, ये स्टिग्मा है, यहाँ से आया, एंटर किया और एंटर करने के बाद वो ओव्यूल के अंदर जाता है और ओव्यूल के अंदर होता है छोटा सा सेल, वहाँ पे वो फर्टिलाइज करता है उस एग से, और उस एग से फर्टिलाइज करने के बाद उसको क्या कर देता है, सीड में कन्वर्ट करता है धीरे से, ठीक है, तो ये हो गया ओव्यूल का स्ट्रक्चर। अब दो तरह के Flower होते हैं, एक होता है Unisexual Flower, एक होता है Bisexual Flower. अब Unisexual Flower का मतलब है कि ऐसा पार्ट Flower, ऐसा Flower जिसमें या तो मेल पार्ट हो या फीमेल पार्ट हो, यानी कि या तो मेल Flower हो या फीमेल Flower हो, उसके पास या तो फिर सिर्फ Staman होगा या तो फिर उसके पास सिर्फ ओवरी होगी। ठीक है, तो इसको कहते हैं यूनिसेक्सुअल। यूनि मतलब एक, जिसके पास सिर्फ एक सेक्स प्रेजेंट हो, या मेल हो या फीमेल, उस Flower को हम कहते हैं यूनिसेक्सुअल। अब ऐसे Flower जिसमें मेल पार्ट भी प्रेजेंट हो, फीमेल पार्ट भी प्रेजेंट हो, यानी पिस्टल भी प्रेजेंट है, कार्पल भी प्रेजेंट है और Staman भी प्रेजेंट है, तो उस तरह के Flower को हम Bisexual Flower कहते हैं। बाई मतलब टू, यूनि मतलब एक। ठीक है, तो ये हो गया Unisexual Flower और Bisexual Flower. अब फंक्शन ऑफ Flower, Flower का क्या फंक्शन है? तो Flower का सबसे बड़ा फंक्शन यही है कि प्लांट इस, Flower इसीलिए ग्रो ही करते हैं, मेच्योर होते हैं, उसके बाद वो पॉलिनेशन करते हैं और उसके बाद Reproduction करते हैं, उसके बाद सीड का फॉर्मेशन करते हैं, उसके बाद फ्रूट भी बनाते हैं और उसके बाद फिर से रिप्रोड्यूस करते हैं, फिर से एक नया प्लांट बनाते हैं। ठीक है, तो इनका मेन क्या काम है? पॉलिनेशन करना और Reproduction करना और फिर सीड और फ्रूट को बनाना। तो ये इनका मेन फंक्शन है। अब पॉलिनेशन क्या होता है, व्हाट इज पॉलिनेशन? तो पॉलिनेशन का मतलब है कि किसी भी मेल पॉलन ग्रेन को उठकर फीमेल स्टिग्मा तक आ जाना, मेल पॉलन ग्रेन निकलकर फीमेल की स्टिग्मा तक पहुँच जाए, बस ये जो विजिटिंग होती है, बस यही प्रोसेस कहलाती है पॉलिनेशन। क्लियर? जैसे देखो यहाँ पर, यहाँ पर इसका जो पॉलन ग्रेन है, इस एंथर का पॉलन ग्रेन है, निकला और निकल के एक प्लांट के स्टिग्मा पर आ गया, एक Flower के स्टिग्मा पर आ गया, बस ये पूरी प्रोसेस कहलाती है पॉलिनेशन। ठीक है, अब पॉलिनेशन टू टाइप के होते हैं, कौन कौन से? तो एक होता है सेल्फ पॉलिनेशन, दूसरा होता है क्रॉस पॉलिनेशन। सेल्फ पॉलिनेशन कैसे होता है? सेल्फ मतलब खुद से, खुद से ही पॉलिनेशन कर लेना। जैसे कोई एक Flower है तो वो क्या कर रहा है, अब उसी का एंथर है, वही एंथर निकल के अपने ही Flower के स्टिग्मा पर पहुँच गया, तो इसको कहते हैं सेल्फ पॉलिनेशन। ठीक, अगर क्रॉस पॉलिनेशन की बात करें तो यहाँ एक Flower है, उसका एंथर का पॉलन ग्रेन निकला और दूसरे प्लांट के Flower के स्टिग्मा पर पहुँच गया, तो इस प्रोसेस को कहते हैं, क्योंकि दूसरा हो गया ना, दूसरा प्लांट इन्वॉल्व है, दूसरा प्लांट का Flower इन्वॉल्व है, इसलिए इसको कहते हैं क्रॉस पॉलिनेशन। ठीक है, दोनों में बस यही डिफरेंस है। क्लियर? अब देखो यहाँ पर कैसे हो रहा है, फिर से एक बार समझो। एक पॉलिनेशन क्या हुआ, एक एंथर है, एंथर बर्स्ट किया, एंथर के अंदर से पॉलन ग्रेन निकल आए। अब एक पॉलन ग्रेन निकल के वो गया, क्या किया, एक Flower के स्टिग्मा पर आकर गिर गया। अब स्टिग्मा पर आके गिर गया, इस प्रोसेस को हम कहते हैं पॉलिनेशन। ठीक है, अब यहाँ पर एक कंडीशन होती है, क्या होती है कि जो Flower है वो अपने ही जैसे स्पीसीज का होना चाहिए। जैसे कि रोज़ का Flower है तो रोज़ के ही Flower पे गिरेगा उसका पॉलन ग्रेन। ठीक, अगर चाइना रोज़ का Flower है तो वो चाइना रोज़ के Flower के ही स्टिग्मा पर गिरना चाहिए, तभी रिप्रोड्यूस होगा, नहीं तो नहीं होगा। ठीक है, इन लोगों की इतनी अच्छी कन्वर्सेशन, इतनी अच्छी मैकेनिज्म होती है कि अगर अपने ही टाइप का पॉलन ग्रेन आया तब तो स्टिग्मा इसको अंदर भेजेगी, और अगर नहीं आया तो उसको वो एंट्री ही नहीं देगी। ठीक है, तो ये प्रोसेस कहलाती है पॉलिनेशन। अब यहाँ देखो, एक Flower से एक प्लांट का जो Flower है उसी का पॉलन ग्रेन निकला और उसी के स्टिग्मा पर पहुंच गया, तो इसको कहते हैं हम सेल्फ पॉलिनेशन। या फिर एक ही प्लांट के Flower का पॉलन ग्रेन अपने ही प्लांट के दूसरे Flower के स्टिग्मा पर गिर गया, इसको भी कहते हैं सेल्फ पॉलिनेशन। लेकिन अगर इस प्लांट के Flower का पॉलन ग्रेन निकल के दूसरे प्लांट के स्टिग्मा पर पहुंच गया तो उसको हम कहते हैं क्रॉस पॉलिनेशन। अब क्लियर हो गया होगा बिल्कुल, है ना। चलो आगे बढ़ते हैं। अब एजेंट्स ऑफ क्रॉस Fertilization. अब एजेंट कौन कौन से, एजेंट का मतलब क्या होता है, जो अपनी चीज़ को, अपने काम को करा सके, इसको हम एजेंट मतलब काम को करने वाला। जैसे हम हैं, कोई काम हमें अपना बैंक का कराना है तो हम किसी आदमी को पकड़ेंगे कि भाई मेरा ये काम करा लो, तो वो क्या हो गया, मेरे लिए एजेंट हो गया। तो Flower के लिए भी एजेंट का काम करते हैं कौन, जैसे इंसेक्ट है, विंड है, वाटर है, ये सब एक एजेंट की तरह काम करते हैं जो इनके पॉलन ग्रेन को स्टिग्मा तक पहुंचाते हैं। ठीक है, तो इसको कहते हैं हम एजेंट। इंसेक्ट के फॉर्म में भी हो सकता है, विंड के भी फॉर्म में हो सकता है, वाटर के भी फॉर्म में हो सकता है। अब कैसे हो सकता है, चलो देखते हैं। तो सबसे पहले हम समझेंगे इंसेक्ट। देखो Flower बहुत ज़्यादा अट्रैक्टिव बना होता है इसके पेटल की वजह से, ये बात मानते हो। कभी ब्लू कलर का होगा, कभी पिंक कलर का होगा, कभी रेड कलर का होगा। तो इंसेक्ट क्या करते हैं, इसके पास नेक्टर लेने आते हैं, जो प्यारे प्यारे Flower होते हैं उनके पास बैठते हैं और जाके उससे नेक्टर लेते हैं। ठीक है, तो ये Flower उसको अट्रैक्ट करा पहले तो, उसके बाद इंसेक्ट को बुलाया यहाँ पर, वो अंदर आया, उसका नेक्टर जब चूस रहा होता है तो उसी टाइम पे इसके पॉलन ग्रेन उसके बॉडी पार्ट्स पर चिपक जाते हैं। ठीक है, अब चिपक गए। अब यही वाला इंसेक्ट जब दूसरे Flower पे गया, ठीक, उसके नेक्टर को लेने, तो इसके जो पहले वाले प्लांट के जो पॉलन ग्रेन चिपके हुए हैं वो उस पर जाके गिर गए। अब जब गिर गए तो हो सकता है स्टिग्मा के ऊपर गिर गए। ठीक है, तो क्या हो गया, हो गया पॉलिनेशन। एजेंट का काम कौन किया, इंसेक्ट किया। तो जब इस तरह से इंसेक्ट हेल्प करता है पॉलिनेशन में, तो इंसेक्ट के इंसेक्ट के थ्रू पॉलिनेशन हो गया, है ना। अब विंड के थ्रू पॉलिनेशन कैसे होता है, तो विंड के थ्रू पॉलिनेशन देखो एक चीज़ और हम बता दें, यहाँ पर जो इंसेक्ट के थ्रू पॉलिनेशन होता है वहाँ पर उन उस तरह के पॉलन ग्रेन का कुछ कैरेक्टरिस्टिक नेचर होता है, जिसकी वजह से भाई उस पॉलन ग्रेन को स्टिकी होना चाहिए, ठीक है, उसमें कुछ चिपकने वाला नेचर होना चाहिए, तभी वो पॉलन ग्रेन उस इंसेक्ट के चिपकेगा, है ना। तो इस तरह का कैरेक्टरिस्टिक फीचर होना चाहिए जिसकी वजह से वो चिपक सके, नहीं तो वो गिर जाएगा रास्ते में ही, है ना। अब विंड के थ्रू कैसे होता है पॉलिनेशन, तो जब ऐसे प्लांट जो विंड के थ्रू पॉलिनेशन करते हैं उनके पॉलन ग्रेन बहुत ही लाइट वेट होते हैं और कुछ फेदरी होते हैं, उसमें फेदर फेदर सा लगा होता है, ठीक है। आप लोगों ने देखा होगा एक रोए जैसा उड़ता हुआ दिखाई देता है कभी कभी आपको, कॉटन जैसा फेदर्स लगे होते हैं उसमें, तो वो भी एक तरह का पॉलन ग्रेन ही है, ठीक है। तो विंड के थ्रू ये उड़ के चला जाता है, पॉलन ग्रेन डिटैच हो जाते हैं इस पार्ट से Flower के, और होने के बाद वो तेज़ी से उड़ के दूर दूर तक चले जाते हैं, और जहाँ कहीं भी उसको स्टिग्मा पर जब वो गिरते हैं तो नए प्लांट यानी कि Fertilization करते हैं, ठीक है। स्टिग्मा पर गिरे तो पॉलिनेशन हो गया। तो ये होता है विंड के थ्रू पॉलिनेशन। अब यहाँ पर कुछ कंडीशंस होती हैं, जब भी विंड के थ्रू जिस भी प्लांट का पॉलिनेशन होता है, जिस भी प्लांट के पॉलन ग्रेन का पॉलिनेशन होता है, वो बहुत लार्ज क्वांटिटी में बनते हैं, ठीक है, यानी कि अरबों की संख्या में ऐसे पॉलन ग्रेन बनते हैं जो कि उड़ के विंड के साथ जाएंगे तो ज़रूरी नहीं है कि वो उनको कहीं ना कहीं स्टिग्मा मिल जाए, ठीक है, कभी मिलता है कभी नहीं मिलता है, वो अरबों की संख्या में से किसी दो तीन को मिल जाए तो बहुत बड़ी बात है, ठीक है। तो ये हो गया विंड के थ्रू पॉलिनेशन। तो इसका कैरेक्टरिस्टिक यही है कि बहुत लाइट वेट होते हैं और बहुत लार्ज नंबर पे बनते हैं, और इनके अंदर इनका स्ट्रक्चर कुछ ऐसा होता है कि कभी-कभी फैदरी होता है तो उड़ने में इनको हेल्प करता है, ठीक है। अब वाटर के थ्रू, तो वाटर के थ्रू कैसे होता है? एक तो प्लांट वाटर वाला होना चाहिए, यानी एक्वेटिक प्लांट होना चाहिए, तब उसमें वाटर के थ्रू होगा पॉलिनेशन। कैसा? एक सबसे अच्छा एग्जाम्पल है वेलिसनेरिया का Flower प्लांट। वेलिसनेरिया का जो प्लांट होता है उसमें नीचे के साइड पे क्या होते हैं, मेल पार्ट होता है और ऊपर फीमेल पार्ट होता है। तो मेल पार्ट के जब पॉलन ग्रेन डिटैच होते हैं, वहाँ से हटते हैं, तो वो तैरते रहते हैं, पानी पे ही तैरते रहते हैं और ऊपर तक जाते हैं, ऊपर तैरने लगते हैं। जब ऊपर तैरने लगते हैं तो यही सरफेस पर प्रेजेंट होता है फीमेल Flower, मैच्योर हो गया होता है। उसी टाइम पे इसके जो पॉलन ग्रेन है वो इसके स्टिग्मा पर आ जाते हैं और इस तरह से हो जाता है क्या, Reproduction. तो ये हो गया वाटर के थ्रू पॉलिनेशन।
ठीक है, तो ये बात हो गई। वेलिसनेरिया आपको एग्जाम्पल इसका ध्यान रखना होगा। अब आते हैं Fertilization में। ठीक है, पॉलिनेशन हमारा कंप्लीट हो गया। पॉलिनेशन का मतलब कि पॉलन ग्रेन को पहुंचना है स्टिग्मा तक। अब स्टिग्मा तक पहुंच गया, पहुंचने के बाद क्या होता है, Fertilization के प्रोसेस स्टार्ट होती है। कैसे होती है, तो क्या होता है Fertilization, तो फ्यूजन ऑफ मेल गैमेट यानी pollen with the female gamete यानी ovule to form diploid zygote. यानी मेल गैमेट फीमेल गैमेट, एक हो गया मेल गैमेट, एक हो गया फीमेल गैमेट, दोनों मिले और दोनों ने मिला लिया, टू एन बन गए, तो इसको कहते हैं डिप्लॉयड जाइगोट। ठीक है, अब इस प्रोसेस में क्या होता है, यहाँ तक पॉलन ग्रेन आया। अब ये कंडीशन मैंने पहले ही बता दी है कि सिमिलर स्पीसीज का ही पॉलन ग्रेन होना चाहिए, तभी वो इसको एंट्री देगा। अब एंट्री कैसे देता है, तो जैसे उसको पता चला मेरे टाइप के प्लांट का पॉलन ग्रेन आ गया है, ठीक, तो स्टिग्मा के अंदर से एक केमिकल रिलीज होता है, तो स्टिग्मा के ऊपर की वॉल को वो डिसॉल्व कर देता है। अब पॉलन ग्रेन एंटर करता है अंदर, अंदर की तरफ आया, वो आया और आने के बाद वो चला गया अंदर, बिल्कुल ओवरी के अंदर वो निकलता हुआ चला गया। ठीक है, उसको डिसॉल्व करता हुआ रूट को, और अंदर जाके वो किससे मिला, ओव्यूल से मिला। ओव्यूल के अंदर था एग, वहाँ पर जाके Fertilization हुआ और Fertilization के बाद बन जाता है डिप्लॉयड जाइगोट। ठीक है, पॉलन ग्रेन का नंबर होता है एन और जो एग है उसका भी नंबर होता है एन। जब टू एन मिलते हैं तो बनते हैं टू एन, तो बनाते हैं क्या, डिप्लॉयड। ठीक है, अभी तक ये पहले क्या थे, हैप्लॉयड थे, और जब ये फर्टिलाइज हुए तो बन जाते हैं डिप्लॉयड। इस पूरी प्रोसेस को हम डिप्लॉयड यानी कि Fertilization कहते हैं। क्लियर। अब आर्टिफिशियल पॉलिनेशन क्या होता है, तो आर्टिफिशियल पॉलिनेशन का मतलब होता है कि जब हम पॉलिनेशन खुद करें, यानी एक ह्यूमन बीइंग किसी Flower के पॉलन ग्रेन को निकालकर दूसरे Flower के स्टिग्मा पर डाल दे, तो इस प्रोसेस को हम कहते हैं आर्टिफिशियल पॉलिनेशन, यानी उसमें ह्यूमन इन्वॉल्व हुआ है। ठीक है, तो इस तरह से जब Reproduction होता है तो Reproduction ज़्यादा बेटर होता है। क्यों? क्योंकि जब ह्यूमन इन्वॉल्व होगा, ह्यूमन पॉलिनेशन करा रहा है, तो क्या करेगा वो, हेल्दी पेरेंट लेगा, हेल्दी पॉलन ग्रेन लेगा, हेल्दी Flower का, और हेल्दी Flower का ही स्टिग्मा वो चूज़ करेगा, उसके बाद वो फर्टिलाइज कराएगा उसको। ठीक है, तो इस तरह से जो क्रॉप निकल के आती है, यानी कि जो हम प्लांट बनाते हैं इस तरह से खुद से रिप्रोड्यूस करवा के, तो वो जो प्लांट होता है वो डिज़ायर प्लांट होता है। यानी कि हम चाहते हैं कि ये ये कैरेक्टर जो हेल्दी वाले कैरेक्टर हैं वो उस प्लांट में आए, इस हिसाब से हमने उसका पॉलिनेशन कराया, Fertilization कराया, फिर उससे सीड बनाया, तब उससे जाके प्लांट बनाते हैं। ठीक है, तो ये आर्टिफिशियल पॉलिनेशन का मकसद होता है। ठीक है, तो आज से ये जो चैप्टर है ये यहीं से कंप्लीट हो जाता है। आज के लिए इतना ही, थैंक यू।